नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। राहु केतु का राशि परिवर्तन 18 महीनों बाद 12 अप्रैल 2022 को होने वाला है। मिथुन राशि वालों के लिए पूरे 18 साल बाद राहु केतु की ऐसी स्थितियां बन रही है जो अन्य राशियों की तुलना में सर्वाधिक लाभदायी रहने वाली है। अगले 18 महीनों के लिए राहु केतु का ये गोचर जारी रहेगा। पिछले कुछ वर्षों से मिथुन राशि वालों ने सबसे अधिक परेशानियों का सामना किया है, इसलिए राहु केतु का ये राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस राशि गोचर से जुड़ी 10 बड़ी और प्रमुख बातें मैं आपको बताऊंगा जो आपके जीवन में परिवर्तन लाने वाली रहेगी। वो 10 बड़ी भविष्यवाणियां क्या है, इसे जानने के लिए मेरे साथ बने रहिए। ऐसा क्या होने वाला है जिससे आपके जीवन में परिवर्तन होने जा रहा है, इसे भी संक्षेप में जान लीजिए। इस राशि परिवर्तन में राहु वृषभ राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे, तो केतु वृश्चिक राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। राहु और केतु जो अभी तक आपके राशि से द्वादश और षष्ठ स्थान से गोचर कर रहे थे, वो अब राशि परिवर्तन के बाद आपकी राशि से एकादश और पंचम स्थान में गोचर करेंगे। एकादश स्थान से आपकी अपेक्षा पूर्ति, सभी तरह के लाभ, मित्र परिवार, व्यावसायिक समृद्धि देखी जाती है। तो पंचम स्थान से संतान, ज्ञान, आपकी रुचि, पूर्व कर्म देखे जाते हैं। ज्योतिष अनुसार राहु विदेश, प्रसिद्धि, भिन्न जाति धर्म, असमंजसता, तंत्र मंत्र, शास्त्र, भ्रम से जुड़े कार्यक्षेत्र ऐसे विषयों के कारक माने जाते हैं। तो केतु अध्यात्म, आकस्मिकता, त्याग, संन्यस्त वृत्ति, अलग होना मतलब कटना, विभक्त होना, बिछड़ना वगैरह, इसके साथ ही अनुभव सिद्ध ज्ञान के भी कारक माने जाते हैं। इसलिए आपके जीवन में इन्हीं विषयों को लेकर बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। तो वो 10 ऐसी भविष्यवाणियां जो आपके जीवन में परिवर्तन लाएंगी, वो महत्वपूर्ण बातें जो आप अनुभव करोगे, इसे एक एक करके मैं बताने जा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिए। नंबर 1, पिछले 1.5 सालों में आप जो अपने खर्चों को लेकर चिंतित थे, बिना मतलब के खर्चे आपको करने पड़ रहे थे या जो भी खर्चे आप कर रहे थे वो व्यर्थ की बातों पर हो रहे थे। मार्केटिंग, एडवर्टाइजिंग पर किए हुए खर्चों से आपको अपेक्षित परिणाम नहीं मिल रहे थे। एक तरह से आप अपने खर्चों के कारण असमंजस की स्थिति में थे। 12 अप्रैल के बाद आपकी ये समस्या समाप्त होने जा रही है। फिजूल खर्चों से अब आपको छुटकारा मिलेगा। नंबर 2, चीजें खोना, चोरी होना, टूटना फूटना, ऐसे कारणों से जो एक तरह से नुकसान का सिलसिला चल रहा था। आए दिन होने वाले नुकसान से आप परेशान थे। कुछ अनजान छिपे शत्रु आपका नुकसान कर रहे थे। नुकसान किसने किया, किसकी वजह से हुआ, इसका कुछ पता ही नहीं था। ऐसे नुकसान अब होने बंद हो जाएंगे, मतलब ऐसी परेशानियां अब समाप्त होगी। ये आपके लिए बहुत बड़ी राहत की बात है। नंबर 3, पिछले 18 महीनों से आपके मन में असमंजस की स्थिति चल रही थी। कोई अनजाना भय लगा हुआ था, समझ नहीं आ रहा था क्या होगा, क्या करें, कहीं ऐसा तो नहीं होगा। कुछ इसी तरह के सवाल आपको परेशान कर रहे थे। इसमें आपको स्वास्थ्य को लेकर, अपनी धन संपत्ति को लेकर, शत्रुओं के कारण भी चिंता सता रही थी। आपसे अगर गलतियां भी हुई होगी तो ऐसी गलतियों के कारण आगे क्या होगा, ऐसे कुछ भी होने ना होने से पहले ही केवल शंकाओं के कारण मन में भय लगा हुआ था। अब ऐसे सवाल आपको नहीं सताएंगे, मतलब ऐसी स्थितियां आपके सम्मुख आएगी ही नहीं। ऐसे ही ज्योतिष शास्त्र के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे इस RightView Astro चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। मेरे इस चैनल पर आप सही दृष्टिकोण से ज्योतिष ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और साथ ही बिल्कुल सरल शब्दों में आसानी से सीख भी सकते हो। शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए। नंबर 4, आपकी आमदनी बढ़ने वाली है। अब आपको पैसों की कमी महसूस नहीं होगी। आप किसी भी कार्यक्षेत्र में हो, आप अपनी आमदनी बढ़ाने के लिए जो भी करना पड़े वो करने के लिए तैयार रहोगे। कुछ भी हो जाए बस आपकी इनकम बढ़नी चाहिए, कुछ ऐसी ही सोच आपकी रहेगी। इसके परिणाम स्वरूप आप खूब पैसा कमाओगे। आपकी सोच से अधिक, मतलब आप सोच भी नहीं सकते इतना पैसा आपको मिलने वाला है। नंबर 5, अगर आप में कुछ कला कुशलता है, कुछ खासियत है और आप अपनी प्रतिभा को प्रदर्शित करने की कोशिश में है, तो आने वाला 1.5 साल आपका रहेगा। आपको प्रसिद्धि मिलेगी और आपका नाम भी होगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचने में सफल होंगे। आपको ऐसा मंच मिलेगा जहां आप अपने आप को प्रस्तुत कर पाओगे। आपकी व्यावसायिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी। प्रसिद्धि के क्षेत्र से जुड़ी आपकी अपेक्षाएं पूर्ण होंगी। नंबर 6, विदेशी लोगों द्वारा, भिन्न जाति धर्मों के लोगों द्वारा भी आपको लाभ होगा। राहु के मेष राशि गोचर काल में ऐसे ही लोग आपके संपर्क में भी आएंगे। ऐसे लोगों से संबंधित कार्यक्षेत्र में आपको उम्मीद से अधिक फायदा होगा। विदेश से संबंधित व्यापार व्यवसाय में आपको अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। विदेश यात्राओं से लाभ होगा। नंबर 7, इस गोचर काल में संतान के कारण चिंता रहेगी। संतान के स्वास्थ्य से संबंधित या संतान के आकस्मिक बदले हुए बर्ताव के कारण आप चिंतित रहोगे। विशेषतः संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले महिलाओं के लिए आपके संतान स्थान से केतु का ये गोचर आपकी परेशानी खड़ी कर सकता है, इसलिए ऐसी महिलाओं को बहुत संभालना होगा। नंबर 8, इस गोचर काल में शेयर मार्केट, लॉटरी जैसे क्षेत्र से आपको बड़ा धन लाभ हो सकता है, लेकिन फिर भी जुलाई 2022 से जनवरी 2023 तक के कालखंड में ऐसे क्षेत्र से दूरी बना के रखिए। इस कालखंड में आपको बड़ा नुकसान हो सकता है। नंबर 9, केतु के इस राशि परिवर्तन के बाद अध्यात्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी। अध्यात्म के क्षेत्र में ज्ञान प्राप्ति के लिए आप प्रयास करोगे। हो सकता है अध्यात्म से जुड़ी किताबें आप पढ़ सकते हैं। साधु सन्यासी, संत महात्मा, धार्मिक विद्वान लोगों से आप जुड़ोगे। ऐसे विषयों में आपके मन को शांति भी मिलेगी। नंबर 10, प्रेम संबंधों में दूरियां बढ़ेंगी। आपके प्रिय साथी के कुछ बदलते अंदाज के कारण आप चिंतित रहोगे। अचानक आपका प्रेमी कुछ ऐसे निर्णय कर सकता है जिससे आप सोचने पर मजबूर होंगे। आपके प्रेम संबंध टूटने की कगार तक पहुंच सकते हैं। बिछड़ने का, जुदाई का गम आपको सहना पड़ेगा। यही वो 10 बड़ी बातें, महत्वपूर्ण भविष्यवाणियां हैं जो राहु केतु के 1.5 साल के गोचर काल में 12 अप्रैल के बाद आप अनुभव करोगे। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।